Hey guys, welcome back. मैं Vicky Sir फिर से एक बार हाजिर हूँ कुछ बेहतरीन कॉन्सेप्ट आपके सामने लेके। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो please subscribe the channel. Let's begin.
आइए शुरू करते हैं इंग्लिश ग्रामर को बिल्कुल बेसिक इंट्रोडक्शन से। सबसे पहले जानेंगे इंग्लिश क्या है। सबसे पहले जानेंगे इंग्लिश क्या है। इंग्लिश एक लैंग्वेज है, ठीक है। तो लैंग्वेज, जैसे छोटा सा बच्चा रहता है तो क्या हम उसको तुरंत बुक पकड़ा देते हैं, तुरंत वो बोलना सीख जाता है? ऐसा नहीं होता है। अगर मैं इसके स्किल की बात करूं कि एक लैंग्वेज कैसे सीखी जा सकती है, तो सबसे पहले हम लिसनिंग करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम स्पीक करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं, फिर लास्ट में हम उसको लिखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। बिल्कुल जैसे छोटा बच्चा होता है बिल्कुल वैसे ही सीखे। छोटा बच्चा सबसे पहले क्या करने लगता है, वो चीज़ों को ऑब्जर्व करता है कि कोई मेरे पास आ रहा है, मुझे डरा रहा है, धमका रहा है, वो एक्चुअल में बोल क्या रहा है। तो पहले वो चीज़ों को ऑब्जर्व करता है, ठीक है। उसके बाद वो बोलना स्टार्ट करता है। जैसे जैसे आप बोलोगे वैसे वैसे ही वो भी स्टार्ट करेगा। फिर जैसे जैसे बड़ा होता है वो सबसे पहले फिर पढ़ेगा, फिर लिखेगा। ये रही बात। अब लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो क्या होता है इसके बाद में स्क्रिप्ट, ठीक है। एक स्क्रिप्ट होती है जो जिस लैंग्वेज में लिखी रही होती है, लेकिन ये जो स्क्रिप्ट लिखी जाती है ये किस चीज़ों से मिलके बनी होती है, उसको हम बोलते हैं सिंबल, ठीक है। जैसे हमको लिखना हुआ है अमर, तो हमने अमर लिखा, लेकिन अमर में ये ए एम ए आर ये एक्चुअल में है क्या, तो ये सब क्या है, सिंबल है, ठीक है। तो बहुत ही ध्यान से समझिए, नोट्स बनाते चलिए आप, बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक चलेंगे, ठीक है। अगर मैं इसके सिंबल की बात करूं तो सिंबल को भी हम क्या बोलते हैं, अल्फ़ाबेट बोलते हैं, ठीक है। अल्फ़ाबेट, वर्णमाला। अब ये अल्फ़ाबेट इंग्लिश में होते कितने प्रकार हैं, 26 लेटर्स होते हैं, और इन्हीं 26 लेटर्स में से कुछ साउंड होते हैं। अब उन साउंड्स को क्या बोलते हैं हम, वॉबल्स और कॉन्सोनेंट्स बोलते हैं, ठीक है। ये सारे सिंबल्स हैं जितने भी लिखे हुए हैं, ए बी सी डी तो आपको याद ही होगी, ए से जेड तक। इसमें कितने लेटर होते हैं, 26 लेटर होते हैं। इसको हमने डिवाइड किया है कितने पार्ट में, दो पार्ट में, एक कॉन्सोनेंट और एक वॉबल। तो वॉबल क्या होते हैं, वॉबल साउंड होता है। जैसे अभी हमको कुछ भी बोलना हो, जैसे हमको बोलना हो का, तो हम का अगर बोल रहे हैं, ये तो मुझे देखने में कॉन्सोनेंट लग रहा है, व्यंजन लग रहा है, लेकिन क्या इसमें कोई भी साउंड नहीं है? तो हम बिना साउंड के, बिना स्वर के हम बोल ही नहीं पाएंगे। एक्चुअल में अगर हमको का बोलना होगा तो हम ऐसे बोलेंगे, का मैंने बोला और का से ज़्यादा किस पर जोर डाल रहे हैं, आ पर। तो ये आ क्या है? यही आ स्वर कहलाता है। बात समझ में आई? तो यही काम होता है ए ई आई ओ यू, जितने ये वॉवेल्स हैं इनका काम यही होता है। उसके बाद जितने बचते हैं वो सारे कॉन्सोनेंट हैं। तो क्या दुनिया में ऐसे कोई वर्ड है जो हम बिना स्वर के बोल लें, या ऐसे कोई वर्ड हो जिसमें ए ई आई ओ यू ना आया हो? तो ऐसे कोई साउंड नहीं है, ऐसे कोई वर्ड नहीं है। लेकिन अगर आ गया, जैसे आपके सामने लिखा हुआ है सी आर वाई, ठीक है, अब एफ एल वाई, अब इसमें तो मुझे कहीं ए ई आई ओ यू नहीं दिख रहा है, आपको दिख रहा हो तो मुझे बताओ। इसका मतलब एक चीज़ बाहर निकल के आती है कि ए ई आई ओ यू के अलावा भी कुछ वॉवेल्स हो सकते हैं, ठीक है। तो डब्लू और वाई को हम क्या नाम दे देते हैं, सेमी। एक सेकंड में इसका कलर चेंज कर लूँ आज, कौन सा कौन सा कौन सा, ओके, ठीक, इसको हम कौन सा नाम देते हैं, सेमी बाउल। बात समझ में आई? तो अभी कितने हो गए ये वॉवेल्स, ये पांच और डब्लू और वाई को मिला के टोटल संख्या में कितने हो गए। लेकिन मैं कोई तीसरा इसका पार्ट नहीं बनाने जा रहा हूं कि एक कॉन्सोनेंट है और एक वॉवेल है, आप दो ही पार्ट समझो, लेकिन अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए आप ये समझ लो कि इसमें दो सेमी वॉवेल्स भी होते हैं, ये कॉन्सोनेंट भी होते हैं और ये कभी-कभी वॉवेल का भी काम करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर मैं बात करूं लेटर के बाद में कौन सी यूनिट आती है, तो यूनिट आती है वर्ड। अब भाई लेटर, हमारे सामने लेटर आ गए ए टू जेड, हमारे सामने लेटर है ए टू जेड। अब हम इसका करेंगे क्या, ठीक है, तो इसको हम जोड़ेंगे, ठीक है, a meaningful unit of letters. तो ये जो लेटर्स हैं इनकी एक यूनिट बनाएंगे, लेकिन ये यूनिट जो है ये कैसी होनी चाहिए, मीनिंगफुल होनी चाहिए, ठीक है। मैंने नीचे लिखा हुआ है कि अगर मुझे कार लिखनी है तो मैं कार लिख दूंगा, ठीक है। ये आर्क लिखना है, ए आर सी, ये भी मीनिंगफुल है।
लेकिन हम अगर लिखेंगे आर ए सी, ये कोई भी ऐसा वर्ड नहीं है जो डिक्शनरी में एग्जिस्ट करता हो। कार मतलब सभी लोग जानते हैं, आर्क मतलब भी सभी लोग जानते हैं, जो कहते हैं ना कि, अ, पाँच सेंटीमीटर की त्रिज्या लेके एक चाप लगाया, उसी को क्या बोलते हैं हम, आर्क बोलते हैं, ठीक है। तो अभी आपको बात समझ में आ गया होगा कि ये जो लेटर्स हैं इनको हम इकट्ठा करेंगे, लेकिन दिक्कत क्या होनी, दिक्कत क्या है कि अगर मीनिंगफुल नहीं है तब ये वर्ड की कैटेगरी में नहीं आएगा, ये ऐसे ही रहेगा, ठीक है। इसके आगे अगले यूनिट की बात किया जाए तो आती है हमारे सामने फ्रेज, ठीक है। ये एक फ्रेज होता है, लेकिन फ्रेज क्या होता है आइए हम जान लेते हैं। A group of word without complete meaning, एक प्रकार का वर्ड होता है, सॉरी वर्ड के साथ साथ इसको हम सेंटेंस भी कह सकते हैं, ठीक है, इसको हम एक सेंटेंस भी कह सकते हैं। तो एक सेंटेंस होता है जिसकी मीनिंग कंप्लीट नहीं होती है, जैसे in the car, on the ground, understand. तो ये जो आपके सामने लिखा हुआ है ये एक फ्रेज है, ठीक है। अब फ्रेज कितने प्रकार के हो सकते हैं, पहले तो ये समझ लीजिए आप कि इसमें ना तो आपको सब्जेक्ट मिलेगा और ना तो वर्ब मिलेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है a sentence without subject verb. ये सब्जेक्ट नहीं होगा इसमें और इसमें वर्ब नहीं होगा, ठीक है। अब फ्रेज कितने प्रकार का हो सकता है, आपको मिलेगा एडजेक्टिवल फ्रेज, आपको मिलेगा Noun फ्रेज, आपको मिलेगा एडवर्बियल फ्रेज, आपको मिलेगा प्रीपोजिशनल फ्रेज, आपको मिलेगा ये सारे फ्रेज हैं। जब हम धीरे-धीरे और इसको डिटेल में चलेंगे तो बहुत मज़ा आने वाला है। अगर आप चे-, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, बहुत मज़ा आने वाला है, बिल्कुल ट्रस्ट करो। चलो नेक्स्ट सेंटेंस है, सेंटेंस है, ठीक है। नेक्स्ट हमारी यूनिट क्या है, सेंटेंस। अभी हमने पढ़ा लेटर, उसके बाद हमने पढ़ा वर्ड, उसके बाद हम पढ़ रहे हैं सेंटेंस, ठीक है। A group of word with a complete meaning, एक ग्रुप होता है, और किस चीज का ग्रुप, वर्ड का group with a complete meaning. लेकिन इसमें भी सेम प्रॉब्लम है जो वर्ड में प्रॉब्लम थी, ठीक है। मतलब इसका भी क्या होना चाहिए, कंप्लीट मीनिंग। अगर ये मीनिंग कंप्लीट नहीं है तो इसको हम सेंटेंस नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। अब इसके हम अरेंजमेंट की बात करें, अरेंजमेंट ऑफ वर्ड, अगर हम इसके अरेंजमेंट की बात करें तो सबसे पहले क्या आता है, इस पे सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब आता है, फिर क्या आती है, ऑब्जेक्ट आता है। ठीक है, आपके सामने नीचे एक सेंटेंस लिखा हुआ है, क्या आप इसको सेंटेंस की संज्ञा दोगे? क्या आप इसको बोलोगे कि ये सेंटेंस है? Can Rahul can sorry sorry ये यहाँ पे है कार, ठीक है, car Rahul found a bag in a. अब ये किस प्रकार का सेंटेंस है? हमने वर्ड तो इकट्ठा कर लिया, हमने उसको एक ग्रुप में डाल दिया, ठीक है, क्या ये सेंटेंस का रूप ले रहा है? नहीं, क्योंकि ये सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट को फॉलो नहीं कर रहा है। अगर मैं इसको रीऑर्डर में रखूं तो Rahul found a bag in a car, ये कहलाएगा एक कंप्लीट सेंटेंस। ओके, आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक करो और कमेंट में भी मुझे बताओ कि आपकी क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो यहाँ तक चीज़ें फिर से आप देखिए, रिवीजन करो बार-बार, वीडियो को जितनी बार हो सके आप वीडियो को बार-बार देखो, बहुत अच्छी चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो आइए हम शुरू करते हैं पार्ट्स of speech. ठीक है, पार्ट of speech में सबसे पहले क्या आता है? Noun. लेकिन Noun जानने से पहले हम जानेंगे कि पार्ट of speech actual में होता क्या है। हम अपने बॉडी पे, ये है एक श्याम, ये बड़ा शौकीन है गॉगल्स का, महँगी जीन्स का, अच्छी शर्ट का, अच्छे शूज़ का और अच्छे हेयर का, बहुत बहुत ज़्यादा शौकीन है। अब ये सारी चीज़ें इसको खूबसूरत बना देती हैं। ठीक है, तो बिल्कुल वही काम है पार्ट्स of speech का। एक सेंटेंस उसको क्या बना देते हैं? खूबसूरत बना देते हैं। लेकिन बिना हम दुनिया में जितने भी सेंटेंस हम पढ़ते हैं सारे सेंटेंस खूबसूरत होते हैं, दुनिया में जितने भी लोग हैं वो सारे खूबसूरत होते हैं। इसका मतलब ये है कि एक सेंटेंस में जितने भी वर्ड आते हैं वो सारे किसको रिलेट करते हैं? वो सारे पार्ट of speech को रिलेट करते हैं। ठीक है, अभी आपके सामने एक, अभी बिल्कुल डिटेल में मत जाइएगा, सिर्फ मैं आपको बताता हूं कि यही सेंटेंस ले लीजिए। राहुल बेटा अभी तुम जाओ अभी के लिए, फिर बाद में मिलते हैं। अभी के लिए यही सेंटेंस ले लीजिए आप, Rahul found a bag in a car. Rahul क्या हो गया? Noun. फाउंड क्या हो गया? वर्ब। आ क्या हो गया? आर्टिकल्स, और आर्टिकल्स को हम लोग एडजेक्टिव में लिखते हैं। और बैग क्या हो गया? Noun. इन क्या हो गया? प्रीपोजिशन। आ क्या हो गया? आर्टिकल। और कार क्या हो गया? Noun. तो दुनिया में जितने भी सेंटेंस आपको मिलते हैं वो पार्ट of speech के ही वर्ड होंगे, उसके अलावा तो होते ही नहीं है। ठीक है, तो आपके सामने कुछ सेंटेंस लिखे हुए हैं, ध्यान से देखिएगा इनको और थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए कि इसमें पहचानने की कोशिश करिए कि कौन-कौन से Noun है। Please take your time.
जी हाँ, तो ये सेंटेंस सॉल्व करने से पहले मैं आपको कुछ नियम बताना चाहता हूं। आइए देखिए, ये जो पढ़ाने की टेक्निक है थोड़ा सा अलग होगा क्योंकि हम स्टार्ट कर दें अभी Noun, इसकी डिफिनीशन लिखो, ये हम पढ़ चुके हैं, आपने जरूर कहीं ना कहीं पढ़ा होगा Noun, उसकी डिफिनीशन लिखो, ये Noun is a name of person, place और थिंग। तो थोड़ा सा हट के अब हम इसको आइडेंटिफाई अगर हम करना चाहें, देखिए ये आप पढ़ रहे हो फंक्शनल ग्रामर, ठीक है। अगर हम इस चीज़ को रट लेते हैं बिल्कुल कि, अ, क्या नाम, एक संज्ञा उसी को बोलते हैं जो किसी व्यक्ति, व्यक्ति को, किसी जगह को और किसी वस्तु को क्या करे, आपको रिलेट करवाए, उसकी पहचान बताए, उसी को क्या बोलते हैं, Noun बोलते हैं। लेकिन ये सिर्फ रटना, रटने के लिए, रटने की चीज़ें हैं। आइए देखते हैं फंक्शनल ग्रामर कैसे, अब यहीं से स्टार्ट होता है आपका फंक्शनल ग्रामर। पहले आइडेंटिफिकेशन ऑफ Noun, हम किसी Noun को पहचानेंगे कैसे। आप व्हाट लगाओ, आप हु लगाओ और आप हुम लगाओ, ये तीनों चीज़ें लगाने से, सिर्फ तीन चीज़ें याद रखना है आपको, व्हाट, हु और हुम, सिर्फ तीन चीज़ आपको लगाना है और तीन चीज़ में ही पता चल जाएगा कि ये Noun एक्चुअल में है या नहीं है, ठीक है। Noun is a naming word. अगर हम इसके डेफिनेशन की बात करें तो भाई डेफिनेशन तो हमको पढ़ना ही पड़ेगा, लेकिन अब इतनी लंबी चौड़ी डेफिनेशन नहीं। Noun is a naming word. Noun क्या है एक, हाँ, दुनिया में कोई भी चीज़ हो उसका अगर नामकरण कर दिया जाए वो सारे नाम है। मतलब दुनिया में जो चीज़ें हम सोच सकते हैं, जो चीज़ें हम सिर्फ फील कर सकते हैं, आगे आ रहा है। तो ये Noun होते कैसे हैं, विजिबल, या तो कुछ चीज़ें होंगी जो हमको दिखाई देंगी, जितनी भी चीज़ें दिखाई देती हैं वो सारी क्या है, वो Noun है। फेल्ट ओनली, जितनी भी चीज़ें महसूस कर सकते हो तुम, वो सारी चीज़ें क्या है, वो Noun है। यूनिट क्या होती है मैं इसको थोड़ा सा बाद में बताऊंगा। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो Noun नहीं होती हैं लेकिन वो Noun इक्विवेलेंट होती हैं, मतलब Noun की तरह प्रयोग की जाती हैं। वो कौन-कौन सी होती हैं अभी मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो आइए जो ऊपर सेंटेंस दिए गए हैं हम उसको पहचान करवाते हैं, क्या लगा के, व्हाट, हु और हुम लगा के। आओ देखते हैं भाई लोग। Rahul found a car, sorry, Rahul found a bag in a car. तो who found a car, who found a bag in car, तो राहुल हो गया Noun. अब मैं इसको सिर्फ मैं अंडरलाइन करूंगा या फिर मैं सर्किल करूंगा, ठीक है। और Rahul found what a car in where या व्हाट, अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपको दिख, दिखेगा तो कि कार जो है क्या है, ये एक Noun है, लेकिन ध्यान से देखिए ये ना तो व्हाट का आंसर दे रहा है, ना तो हुम का आंसर दे रहा है, ना तो हु का आंसर दे रहा है, ये आंसर दे रहा है वेयर का, W H E R E where. Rahul found a bag where. तो जो वेयर का आंसर देता है वो भाई लोग एडवर्ब होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आकार क्या हो जाएगा, ये एडवर्ब हो जाएगा, ठीक है। ये होता है फंक्शनल ग्रामर। और ये टोटल मिला के ये जो बनेगा, ये टोटल मिला के एक फ्रेज बनता है, और ये फ्रेज क्या कहलाएगी, एडवर्बियल फ्रेज। बात समझ में आई, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Pinky loves shoes of Puma, ठीक है। तो अब देखते हैं who loves shoes of Puma, ठीक है, पिंकी, ओके, हम मान लिए कि ये क्या है, Noun है। लव्स व्हाट, तो क्या पसंद करती है, तो शूज ऑफ पुमा, ये भी हम क्या समझ जाएँगे, ये एक Noun है, ठीक है। आगे अगर हम बात करें, करण होस्टेड अ पार्टी, तो हु होस्टेड अ पार्टी, तो Karan hosted a party, okay, ये हो गया आपका Noun. होस्टेड व्हाट, क्या चीज, पोएट्री नहीं है ये, ये पार्टी है भाई लोग, पार्टी है, ठीक है। करण होस्टेड व्हाट, तो पार्टी। अब व्हाट का आंसर दे रहा है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, Noun हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, the team played a match, who played a match, तो द टीम। अब टीम क्या हो गई, एक Noun है। प्लेड व्हाट, क्या खेली, मैच खेला, ठीक है, तो ये भी क्या हो जाएगा, Noun. आ, अब नेक्स्ट वर्ड आप लोग मुझे बताओ, सारिका बेंट होम। आपको क्या लगा कि सारिका एक Noun है, ठीक है भाई, होम भी एक क्या है, Noun नहीं है। कैसे नहीं है, आइए देखते हैं। सारिका हु बेंट होम, तो सारिका ये तो क्लियर हो गया बिल्कुल। अब Sarika went who, Sarika went what, Sarika went whom, हमको किसी भी चीज में इसका आंसर नहीं मिल रहा है, ठीक है। अभी हम एक चीज और लगा देते हैं डब्ल्यू एच वर्ड, तब उसका आंसर हमको मिल जाएगा। सारिका बेंट वेयर, तो हमको पता चल गया कि ये वेयर का आंसर दे रहा है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, एडवर्ब, ओके। तो बहुत ही अच्छे से समझिए। नेक्स्ट कुछ सेंटेंस आपके सामने दिए गए, honesty is the best policy. Okay, honesty, what is the best policy, तो honesty is the best policy. Honesty is what, honesty is the best policy. A week has 7 days, तो व्हाट हैज 7 डेज, तो अ वीक हैज 7 डेज, ठीक है। अ वीक हैज व्हाट, तो 7 डेज।
ठीक है, अभी हमने बात किया था यूनिट की, आपको याद है? अभी हमने बात किया था यूनिट की, तो ये जो डेज है ये वही कहलाता है, ठीक है ना, जिसमें एक कोई चीज, कई चीजें हों और उसको मिला के एक यूनिट बनाई गई हो। अब इसमें किस चीज की यूनिट है? डे की यूनिट है, मतलब डेज, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई, Isha met Raj yesterday. Isha who met Raj, तो ईशा मेट राज, तो ईशा मेट हुम राज। अब ये यस्टरडे क्या है? व्हेन, और व्हेन, वेयर और हाउ का अगर हमको आंसर मिल रहा है तो वो क्या हो जाता है भाई लोग? एडवर्ब हो जाता है। बात समझ में आई? ठीक है। अच्छा, अभी हम जान जाएंगे कि ये यस्टरडे क्या है, एडवर्ब है, ठीक है। तो अब यहाँ पे भी क्या एडवर्ब है? यस्टरडे विल नेवर रिटर्न, कल जो है वो कभी लौट के नहीं आता है। तो क्या लौट के नहीं आता है? तो यस्टरडे, इसका मतलब ये होता है कि जैसे जैसे फंक्शन होता है सेंटेंस वैसे ही डिसाइड किए जाते हैं कि ये वर्ड क्या है, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये एडवर्ब है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है Noun, ठीक है, क्योंकि आंसर किस चीज़ का दे रहा है, व्हाट का, हु का और हुम का, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस आप बताओ मुझे, Neha likes her home. Neha क्या कर रही है? लाइक्स हर होम, अपने घर को लाइक कर रही है। किसको, किस चीज़ को लाइक कर रही है? हाँ, अब यहाँ पे ये भी Noun और ये भी Noun, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा। अभी हम अगर बात करें Noun की, Noun को अब हम डिवाइड करें तो Noun कितने पार्ट में डिवाइड हो जाता है? वैसे तो होते हैं पांच, लेकिन पांच समझने में थोड़ी सी तकलीफ आपको हो सकती है, लेकिन अभी हम समझेंगे कि Noun सिर्फ दो पार्ट में डिवाइड किए जाते हैं। एक होता है काउंटेबल Noun, तो क्यों नाराज पड़ा है भाई, एक होता है काउंटेबल Noun, दूसरा होता है अनकाउंटेबल Noun. ये आसान हो जाता है, चीज़ें आसान हो जाती हैं, ठीक है। अब काउंटेबल Noun में आपको प्रॉपर Noun मिलेगा, आपको कॉमन Noun मिलेगा, आपको कलेक्टिव Noun मिल सकता है। अनकाउंटेबल Noun में आपको मटेरियल Noun मिलेगा और ये इसके पीछे छुपा हुआ है एब्स्ट्रैक्ट Noun, ठीक है। आपको क्या मिलेगा? Abstract noun. और हम धीरे धीरे करके हर एक चीज़ को डिटेल स्टडी करते हैं, ठीक है। मैंने प्रॉपर Noun और कॉमन Noun पास में इसलिए रखा है क्योंकि कुछ आपको बताना है। प्रॉपर Noun जो होता है वही कॉमन Noun होता है, बट उसमें कुछ डिफरेंसेस हैं, इसलिए मैंने उसको ऐसे फॉर्म में लिखा हुआ है। प्रॉपर Noun में जो भी चीज़ें लिखी हुई होती हैं, भाई लिखा तो नाम ही होगा, ठीक है ना, नाम लिखा होगा तो पर्टिकुलर नेम होगा, वो, वो पर्टिकुलर नेम होगा, मतलब विशेष नाम। लेकिन कॉमन Noun में हो जाएगा तो वो जनरल नेम, रिप्रेजेंट क्लास और कैटेगरी, ठीक है।
और इसको जो प्रॉपर Noun के जो इनिशियल लेटर होते हैं, जो प्रारंभिक अक्षर होते हैं, वो कैसे लिखे जाते हैं? अपर केस में। मतलब अगर हमको राम लिखना है तो राम का पहला अक्षर कहाँ रहेगा? वो बड़े में रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब इसके इनिशियल लेटर कैसे रहते हैं? लोअर लेटर में, ठीक है। कैसे, अभी आप, आपको आगे पता चलेगा। इसके आगे नो आर्टिकल लगाते हैं, मतलब प्रॉपर Noun के पहले किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है और कॉमन Noun के पहले किसी भी आर्टिकल का प्रयोग हम कर सकते हैं, ए एन और चाहे द लगाएँ। एग्जाम्पल के लिए देखें तो रमेश बन गया यहाँ पे बॉय, रमेश पर्टिकुलर है, रमेश प्रॉपर Noun हो जाएगा तो रमेश क्या है? एक लड़का, ये हो जाएगा बॉय। सीमा है एक लड़की तो हो जाएगा गर्ल, गर्ल क्या है? कॉमन Noun है, ठीक है। किरण है एक लड़की तो ये क्या हो जाएगी? अब मदर, मदर भी एक कॉमन Noun है, ठीक है। दिल्ली एक क्या है? शहर है, दिल्ली एक पर्टिकुलर शहर है, लेकिन सिटी क्या है? एक कॉमन Noun है। पटना एक पर्टिकुलर स्टेट है तो इसका क्या हो जाएगा? स्टेट, ये कॉमन Noun हो जाएगा। आईफोन, आईफोन क्या है? एक पर्टिकुलर मोबाइल नाम है, और मोबाइल क्या हो जाएगा? ये कॉमन Noun है। बात समझ में आई? अब आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो को बार-बार देखिए, अगर आपको समझने में तकलीफ हो रही है तो बार-बार देखिए। अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो आपको तकलीफ होगी, अगर आप इसके पहले पढ़ चुके हैं कहीं तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, ठीक है। Next, material noun. Material noun में कुछ चीज़ें आपको बताना जरूरी है। ये मटेरियल Noun एक्चुअल में होता क्या है कि नेम ऑफ सब्सटेंस या मेटल। मेटल जानते हो ना, जिसको हम बोलते हैं भाई लोग, शास्त्रों में इसको धातु कहा जाता है, ठीक है। और ये चीज़ें क्या होती हैं? अनकाउंटेबल होती हैं, इसको हम बिल्कुल नहीं गिन सकते हैं। और ये हमेशा मेजरमेंट में मिलते हैं, हम हमेशा आपको नाप तौल में मिलते हैं। अगर आपको इस चीज़ को चेक करना है तो आप किसी जनरल स्टोर पे जाइए और जनरल स्टोर वाले चाचा से बोलिए, ओ चाचा मुझको 4577 दाने जल्दी से गिन के दीजिए। तो वो बोलेंगे बेटा सुबह से कोई मिला नहीं तुम्हें क्या, अब मैं चार हज़ार सात हज़ार पचहत्तर दाने में तुमको कैसे दूँगा। लेकिन अगर आप चाचा से बोलोगे ओ चाचा मुझे 1 किलो चीनी दे दो, तो आपको तुरंत देंगे, बेटा तू 1 मिनट रुका रहा हूँ, मैं तुरंत चीनी देता हूँ तुमको, ठीक है। बात समझ आई? तो ये आपको मैटर मेजरमेंट में मिलता है और चीज़ें अनकाउंटेबल होती हैं, और ये क्या होता है, एक धातु होती है, ठीक है। अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूँ तो वुड, मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ, यस, वुड, उल, उल मतलब जानते हैं ऊन, ठीक है। Gold, sugar, milk, jaggery, jaggery जानते हैं क्या होता है? इसका मतलब होता है गुड़ से मीठा, गुड, ठीक है। अच्छा, अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपको फ़ायदा होगा। अगर आपको इंग्लिश में थोड़ी सी भी इंटरेस्ट है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर थोड़ा सा और पसंद करते हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ क्यों पसंद करते हो। अगर आपको और पसंद आता है तो लाइक कर दो, अगर आपको सबसे ज़्यादा पसंद आता है तो यार शेयर कर लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कलेक्टिव Noun. हमारा नेक्स्ट क्या है कैटेगरी, कलेक्टिव Noun का। अब कलेक्टिव Noun कैसे जानेंगे कि ये कलेक्टिव Noun है भाई? कुछ तो आइडेंटिफिकेशन होनी चाहिए ना। तो ग्रुप डिनोटिंग नेम, ये एक नाम होता है जिसमें एक ग्रुप सारी चीजें होती हैं, ठीक है। एक ग्रुप होगा और पर्टिकुलर ग्रुप, ठीक है। और किन चीजों का ग्रुप? सिमिलर काइंड। इसका मतलब नहीं है कि यहाँ पे कोई और ग्रुप चल रहा है, उधर कोई और ग्रुप है, उन सबको मिला के क्या कर लो, एक ग्रुप बना लो और इसको बोलो कि ये कलेक्टिव Noun है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। कैसे है मैं आगे बिल्कुल आपको डिटेल में समझाता हूं। अब ये ग्रुप सिमिलर काइंड के हैं, तो जब सिमिलर काइंड के हैं तो जा तो ये इनका सेम मोटो भी होना चाहिए। वो मोटो मतलब क्या होता है, ए I am, उद्देश्य भी इनका क्या होना चाहिए, बिल्कुल सेम होना चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पल की बात किया जाए तो अगर हम स्टार्स को एक ग्रुप में लिखते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? आप आसमान में देखते हो स्टार्स को ग्रुप में बोलते हो तो उसको क्या बोलोगे आप, गैलेक्सी। अगर आप स्टूडेंट को ग्रुप में देखते हो तो उसको आप क्या बोलते हो, क्लास। अगर आप सोल्जर्स को ग्रुप में देखते हो तो आपको क्या लगेगा कि ये आर्मी है। स्टूडेंट और टीचर के ग्रुप को क्या बोलते हैं हम, स्कूल बोलते हैं, क्योंकि ये सारे लोग कहाँ मिलते हैं, स्कूल में, ठीक है। बर्ड अगर एक साथ हैं तो उनको क्या बोलते हैं हम, फ्लॉक, ठीक है। अगर शिप, शिप जानते हैं, जहाज, पानी का जहाज, ये अगर एक साथ हैं मतलब ये ग्रुप, इनको ग्रुप में डाला जाए तो इनको क्या नाम दे दिया जाएगा, फ्लीट। अगर की, चाबी, अंगूर और जो धूर्त लोग होते हैं, अगर इनके समूह की बात किया जाए तो इनको हम बोलते हैं बंच, ठीक है। कुछ अदर एग्जाम्पल हैं, इनको आप देखिए, इनको आप नोट करिए। Pack of wolf, swarm of bees, team of players, a herd of cattle, bouquet of flowers. आपने मूवी में ज़रूर सुना होगा कि मैं उसके लिए बुके ले जा रहा था, मेरे साथ ये हो गया। A board of director, a fleet of ship, okay. आगे बढ़ते हैं, अब्स्ट्रैक्ट Noun. ये बहुत ही खूबसूरती से आपको कंफ्यूज करता है, लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। मैं आपको एक छोटी सी फॉर्म बताऊंगा, एफ ए क्यू एस। आप इसको याद रखो, आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होगे। एफ ए क्यू एस, मैं थोड़ा सा इसके कलर को चेंज कर लेता हूं भाई लोग, थोड़ा सा कलरफुल होना चाहिए भाई।
अच्छा चलो आज थोड़ा सा हम नीला यूज़ करते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? एफ ए क्यू एस। इसका मतलब एफ से फीलिंग, जितनी भी फीलिंग्स हैं हमारी, वो चाहे गुस्सा हो, चाहे खुशी हो, चाहे जो हो, उसको हम क्या बोलेंगे? Abstract noun. एक्शन, कभी-कभी होता है ना कि एक्शन हो जाता है, तो वो एक्शन जो होता है वो एक्चुअल में एब्स्ट्रैक्ट Noun होता है। जैसे आप कहते हो कि क्या नाम, हंसो मत, तुम्हारी हंसी मुझे अच्छी नहीं लग रही है, ठीक है। तो ये जो हंसी है, ये जो ठहाके लगा के हंसते हैं हम लोग, ये एक्चुअल में क्या होता है? ये एक्शन होता है। क्वालिटी, आप अच्छे हो, बुरे हो, बहुत अच्छे हो, बहुत बुरे हो, ठीक है, सारी ये सब, ये सब क्या है? ये सब क्वालिटीज़ हैं। तो ये सारी चीज़ें किस कैटेगरी में आएंगी, कौन से Noun में आएगा? एब्स्ट्रैक्ट Noun में आएगा, ठीक है। स्टेट की बात करें तो ये इसकी मतलब, इसका मतलब होती है अवस्था। आप लोग यूथ एज में हो, आप कभी चाइल्ड एज में भी रहे होंगे और आप आगे भी जाओगे, तो ये सारी क्या है? ये सब एजेज हैं, ठीक है ना, ये सब अवस्थाएं हैं। बात समझ में आई? अच्छा, कैसे जानेंगे कि ये सब एब्स्ट्रैक्ट Noun है? मैं स्टेट के लिए बात कर रहा हूँ। ये जो अवस्था है, हम कह रहे हैं कि हमारी जो अवस्था है, एज है, किशोरावस्था, शैशवावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था, ये कैसे अवस्था है? मतलब इसको क्या हम देख नहीं सकते हैं, छू नहीं सकते हैं? जो चीज़ें छुए, छुई ना जा सके, जो चीज़ें देखी ना जा सके, उसी को तो हम बोलते हैं कि एब्स्ट्रैक्ट Noun. अगर आपको कोई, आपकी अवस्था को कोई छू सकता, कोई देख सकता, तो यकीन मानिए दुनिया इतनी ख़राब हो गई है, तो आपका दुश्मन आपको पकड़ के बोलता कि अब मैं तेरे को बढ़ने नहीं दूंगा, तुम्हारी अवस्था को क्या कर लूँगा, रोक लूँगा। इससे आप पता कर सकते हो कि ये जो अवस्था है ये फील करने वाली चीज़ है, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट Noun में ऑनेस्टी आ गया, लव आ गया, हेटेड आ गया, फ्रेंडशिप आ गया, Happiness आ गया, इंजॉयमेंट हो गया और लाफ्टर हो गया। अच्छा, इसमें आप एक चीज़ माइंड कर रहे होंगे कि इसमें सफिक्स जुड़े हुए हैं। देखिए, लव तो मान लीजिए सफिक्स नहीं है इसमें, हेटेड भी इस पे इनफिक्स है, इसमें सफिक्स है, नेस भी एक सफिक्स है और मेंट भी एक सफिक्स है और टी ई आर भी एक सफिक्स है। मैं इसके कलर को फिर से चेंज करता हूँ, मुझे थोड़ा सा रेड कलर पे ही रहने दो भाई लोग, ठीक है। अब देखिए, ये जो एब्स्ट्रैक्ट Noun बनाया जाता है ये कैसे बनाया जाता है। आपके सामने कुछ स्ट्रक्चर दिए जा रहे हैं, क्योंकि आप रूट वर्ड एक पकड़ो, रूट वर्ड और उसमें क्या लगाओ, सफिक्स लगाओ, बट सुटेबल सफिक्स। ऐसा नहीं है कि लव में भी कुछ लगा के तुम उसको एब्स्ट्रैक्ट Noun बना दो, क्योंकि लव तो ऑलरेडी ही एब्स्ट्रैक्ट Noun है, ठीक है। इसको हम क्या बनाएंगे, एब्स्ट्रैक्ट Noun. और, और वो जो सफिक्स हैं वो कौन कौन से हैं, वो I T I O N है, टी आई ओ एन है, आई ओ एन है, I T Y है, T Y, Y, T H, H, ship, ness, T E R, R E D, M E N T, I S M, D O M. अब इतने ही नहीं है, बहुत ढेर सारे हो सकते हैं। ये चीज़ें जहां लास्ट में लग जाती हैं हम बिल्कुल समझ जाएंगे ये Noun है, और Noun में कौन सा Noun है, एब्स्ट्रैक्ट Noun है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम। Last page but not least. हाँ ओके भाई, तू नाराज हुआ पड़ा है। मैनेजमेंट, अब मैनेज देखेंगे, साथ में हमने सफिक्स लगाया मेंट, इसका मतलब मैनेज क्या है, एक वर्ब है, इसमें मैंने क्या लगाया, सफिक्स लगाया। रिवाइज, ध्यान से रखिए, जहां पे I S E है वहां पे वर्ब हो जाएगा, और जहां पे आई सी ई है वहां पे हो जाएगा एब्स्ट्रैक्ट Noun. कितना सिंपल है, इसमें वर्ब है और इसमें हमने क्या लगाया, सफिक्स लगाया। ठीक है, डिसाइड में डिसाइड को बन गया डिसीजन, इसमें वर्ब में मैंने सफिक्स लगाया। सिर्फ वर्ब ही नहीं जुड़ रहे हैं, आगे अभी आप देखोगे स्टारडम, आपको मिला स्टारडम, स्टारडम, अब स्टार प्लस डम, ठीक है, आपको मिला स्टार प्लस डम। अब डम में ये क्या है, ये सफिक्स है। स्टार क्या है, एक Noun है, इसका मतलब वर्ब ही नहीं, Noun में भी हम सफिक्स लगा के हम क्या बना सकते हैं, ठीक है, इसको हम बना सकते हैं एब्स्ट्रैक्ट Noun. ठीक है, वाइज, अब विजडम बना तो वाइज प्लस डी ओ एम लगा दिया हमने, तो वाइज क्या है, एक एडजेक्टिव है, इसमें हमने सफिक्स लगाया तो बन गया विजडम। ठीक है, एक्सपेक्टेशंस मतलब होती है उम्मीद, एक्सपेक्ट करना किसी से, ये वर्ब हो गई, इसमें मैंने टी आई ओ एन लगा दिया, वर्ब प्लस सफिक्स। ठीक है, लेंथ बन जाता है, लॉन्ग से बनता है लेंथ। ठीक है, अब एडजेक्टिव में हमने क्या लगाया, इनफिक्स लगाया। देखिए इनफिक्स की पोजीशन देख लीजिए आप लोग थोड़ा सा, ये है आपका रूट, ठीक है, यहां लगता है सफिक्स, यहां लगता है प्रीफिक्स। ठीक है, लेकिन अगर हम बात कर लें इनफिक्स की, तो इनफिक्स इसी बीच में लग जाता है, यहीं पे, ठीक है, यहीं पे लग जाता है इनफिक्स। ठीक है, अगर मैं इसके स्ट्रक्चर की बात करूं तो स्ट्रक्चर इसका हो जाएगा वर्ब, Noun, एडजेक्टिव, इन तीनों में से कोई भी चीज़ों में अगर हम सफिक्स लगाते हैं तो हमारे सामने जो नया वर्ड बन के तैयार होगा वो क्या बन के तैयार होगा, एब्स्ट्रैक्ट Noun. तो नीचे कुछ
वर्ड दिए गए हैं, आप इस, आपके लिए होमवर्क है। वीडियो लंबी हो रही है बट कोई बात नहीं, इसको एज अ क्लास लो। मैं वीडियो यूट्यूब पे इसलिए नहीं पोस्ट कर रहा हूँ कि मुझे 10 मिनट 15 मिनट की वीडियो चाहिए, मुझे आपको सारे कंटेंट मुहैया कराने हैं, सारे कंटेंट प्रोवाइड कराना है। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए तो उसके लिए कोई बात नहीं। Give the abstract noun of the following word. आपके सामने वर्ड है कौन कौन से? प्राउड, चलो मैं एक बना बता देता हूँ। प्राउड का हो जाएगा प्राइड। जस्ट का क्या होगा? Proudly, modest, humble, present, poor, wide, sweet, young, laugh. ये ढेर सारे आपके सामने वर्ड है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको ऐसे ही कंटेंट अब मिलते रहेंगे। Noun की क्लास अगली क्लास के साथ हम कल मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।